Hello friends, so आज के इस वीडियो में हमें एक बहुत ही important चीज के बारे में बात करने वाले हैं, हमारे tools related है यह जो कि हमारा tool Google Business Profile Growth Manager तो आप अपने Google की जो लिस्टिंग है उसको grow कर रहे हैं, इसका use करके और साथ ही में आप यह जरूर जाना चाहते होंगी कि क्या statistics हैं, कितने के लोग आपकी profile पर आ रहे हैं, web से आ रहे हैं, map के वाया आ रहे हैं, calls के तुरू आ रहे हैं, click कर रहे हैं, आपकी website पर जा रहे ह हैं, तो यह सारी detailed insights इस tool के अंदर provide की जाती है, in fact आप keywords के basis पर भी जान पाएंगे, क्योंकि normally आपको पता नहीं चलता है, कि keywords पे, किस keywords के search पे, कितने लोगों ने actually visit किया, तो यह सारी detailed insight हमारे इस tool के अंदर है, और इतना ही नहीं, साथ ही में आप insight को download कर सकते हैं, image format में, तो बहुत असान हो जाता है, अगर आप अपने clients से insights हर month share करना चाते हैं, तो आपको उसमें बिल्कुल भी efforts नहीं करने पड़ते हैं, सिर्फ आप उसको download करते हैं, और उनसे attach करके report में share कर देते हैं, तो आइए देखते हैं insights में क्या-क्या चीज़ें हमने इसमें provide हैं, friends ज एक basic insights है, आपको dashboard में मिलती है, इसके अलावा एक insight आपके जहां business listing हो रही है, वहाँ पे भी रहती है, just for short, so that आप कुछ चीज़ें initially जान पाएं, अगर आप एक agency है और multiple profiles manage कर रहे हैं, तो यह बहुत मुश्किल है, कि हर profile में जाकर करके आप चेक करें कि reviews आयें की नहीं आ तो इसका यहाँ पे count दिखा देगा, जिससे कि आप यह समझ जाएंगे, जैसे इन profiles में नहीं दिखा रहा है, बट इस profile में दिखा रहा है, तो आप समझ गएं कि इसमें एक unreplied review है, तो आप जाके उसको अगर manually reply करना चारे हैं, तो आप manually उसको reply कर सकते हैं, इसके बाद हम वापे से अपने profile में आ जाते हैं, और profile में complete section दिया गया है, insights का detail में, वो insights यहाँ पे हैं, left में insights लिखा हुआ है, और इससे यह insights open हो जाएगा, insights की सबसे खास बात, जो कि Google का insights है, उससे हमारे में यह है, कि हम इसमें date range देते हैं, तो आप एक date range के बीच में insights चेक कर सकते ह है, अपने panel के जरीए, यहाँ पर आप देख रहे है, customer search for business, customers view your business on google, customer action, phone calls, local post interaction, photo views, photo quality, तो इतने सारे insights तो आप यहाँ पर ही मिल रहे हैं, जिन में आप बहुत easily काफी कुछ समा सकते हैं, इसके अलावा है, आपका new profile performance का insight, जो आपको यहाँ पर यह बटन दिख रहा है, आ आपके profile में, और आप नीचे आप देखेंगे, तो यहाँ पर Google search, mobile, desktop, Google Maps का desktop, mobile, यह सारे के सारे दिखा रहा है, कि इस date range के बीच में यह search हुई है, और इनको अलग तरह से graph से denote कर रहा है, साथी में सबसे important है, यह keyword जैसा मैंने आप लोग को बताया था, तो किस keyword पे आपकी search किती जादा हो रही है, तो आप देख पा रहे हैं, किस keyword पे आपके किती searches है, किस keyword के जरिये, जब लोग keyword search करते हैं, और आपका profile आता है, तो आपके profile पे click होता है, तो अगर आप इस पे see more पे click करेंगे, तो और भी keywords यह पताएगा, आप देख रहे हैं, काफी सारे keywords इसके होगी, और यह बहुत जरूरी है, अगर गलत keyword search पे आपके profile visible हो रही है, तो user जो घून रहा है, वो आपके profile पे आपके business पे नहीं मिलेगा, कभी भी आपको कोई leads या calls या इस तरही की चीज़े नहीं मिलेंगी, और अगर आएंगी भी तो वो कोई भी चीज आप से related नहीं ह बहुत important है, और last thing जो मैं आप लोगों से इसमें share करना चाहँगा, वो है, जो मैंने आप लोगों से इसमें शेयर करना चाहँगा, जो मैंने आप लोगों से डाउनलोड हो सकती insights, तो यह है download का button, आप जैसे ही इस पे click करेंगे, आपकी insights है, वो आपके system पे download हो जाएगी, और वो complete view होगा, इसका पूरा एक length में जितने भी insights के boxes हैं हमारे, जितने panels हैं, और वो total आप image report के जरीए अपने client से यह directly भी उसको share कर सकते हैं, तो इसके अलावा अगर आपके कुछ suggestions हो, कुछ और आप इसमें चाहते हो, तो आप जुरूर comment करिए, जो possibility होगी, जितना Google हम प्रोवाइड करा रहा है, resource या API तो उसके हसाब से हम चीजें add करने की पूरी कोशिश करेंगे, thanks for watching.